Hello my dear friends, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल path maker पे और मैं हूं विवेक। दोस्तों आपके लिए लेकर आया हूं बहुत बड़ी अपडेट। दोस्तों आज हम बात करने वाले RRB ALP और टेक्नीशियन के स्टूडेंट्स के बारे में, और इसमें भी हम बात करेंगे my dear RRB Allahabad के स्टूडेंट्सों के लिए। आपको पता है RRB Allahabad north central railway के अंतर्गत आता है और जो भी नोटिफिकेशन निकला हुआ है my dear वो नॉर्थ सेंट्रल रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट पर निकला हुआ है। अगर नोटिफिकेशन की बात करूँ my dear तो आज की डेट में यहाँ पे तीन जो बैचेज हैं, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ, तीन बैचेस की यहाँ पे ट्रेनिंग शेड्यूल इन लोगों ने जारी कर दी है, जिसमें एक बैच में फोर्टी कैंडिडेट्स है, तो टोटल आपके वन फोर्टी कैंडिडेट्स का यहाँ पे पैनल यहाँ पे रिलीज़ कर दिया। साथ में आपकी स्टूडेंटों का पैनल तो जारी किया ही है और साथ में आपकी जो डेट मेंशन्स होती हैं वो सब कुछ यहाँ पे पूरी तरीके से मेंशन किया हुआ है, और साथ में जो भी आपके कोरोना के जो एस ओ पीज़ हैं वो भी यहाँ पे बिल्कुल प्रॉपर तरीके से नोटिफिकेशन में मेंशन किए हुए हैं। तो चलिए दोस्तों पूरी नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस कर लीजिए, जिससे पल पल की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों चलते हैं नॉर्थ सेंट्रल रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट पर my dear. यहाँ पर देखिए my dear friends, यहाँ पर मैंने नॉर्थ सेंट्रल रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर रखी है और यहाँ पर देखिए आज की डेट में नोटिफिकेशन my dear देखिए, intimation of ALP electrical training batch third, fourth और फिफ्थ, मतलब जो आपका थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ जो बैच है उन स्टूडेंट्सों का यहाँ पे ट्रेनिंग का जो जो शेड्यूल है वो यहाँ पे जारी कर दिया। तो चलिए दोस्तों पूरे नोटिफिकेशन को यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने नोटिफिकेशन को ओपन कर रखा है। दोस्तों नोटिफिकेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, ये नोटिफिकेशन उन स्टूडेंट्सों के लिए है जिन भी स्टूडेंट्सों को RRB Allahabad से प्रयागराज डिवीज़न अलॉटेड हुआ था। ठीक है दोस्तों, और मैं बता दूं इस नोटिफिकेशन में जो आपके कोरोना से जितने भी रिलेटेड आपके रूल्स एंड रेगुलेशन आप लोगों को फॉलो करने पड़ेंगे वो सारे यहाँ पर मैंशन किए हुए हैं, जहाँ पर आप लोगों की ट्रेनिंग होने वाली है उनकी तरफ से। तो चलिए दोस्तों पूरी नोटिफिकेशन को यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए रेलवे भर्ती बोर्ड प्रयागराज की नोटिफिकेशन संख्या वन ऑब्लिक टू थाउजेंड एटीन के अंतर्गत सहायक लोको पायलट ग्रेड पे उन्नीस सौ में चयनित अभ्यर्थियों को इस पद के लिए प्रारंभिक पाठ्यक्रम प्रशिक्षण हेतु देखिए प्रशिक्षण केंद्र कानपुर में भेजा जाना है। मतलब जिन भी इस पैनल में जितने भी स्टूडेंट्सों का नाम है 120 कैंडिडेट्स, उनकी जो ट्रेनिंग होने वाली है my dear वो आपकी कानपुर में होने वाली है। हालांकि ये स्टूडेंट्स आपके RRB Allahabad के हैं। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट देखिए my dear यहाँ पे मंडल में प्रशिक्षण पत्र लेने हेतु सूचीबद्ध अभ्यर्थी अपने साथ वांछित प्रपत्र जैसे सर्विस बॉन्ड, एनएससी एवं अन्य प्रपत्र जो दस्तावेज सत्यापन के समय कम थे उन्हें लेकर आना है, अनिवार्य है। इसके अभाव में प्रशिक्षण पत्र निर्गत नहीं किया जाएगा। मतलब दोस्तों आप लोगों की देखिए जि-, जिस भी दिन आप लोगों की ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाली है उससे तीन या चार दिन पहले ये लोग आप लोगों को बुलाएंगे। ठीक है, उसमें आप लोगों को जितने भी डॉक्यूमेंट्स रिपोर्टिंग के टाइम रह गए थे तो वो भी आप पर आप लोगों को दिखाने होंगे और साथ में ये लोग आप लोगों को ट्रेनिंग का जो लेटर है जहां कानपुर में होने वाली है एंट्री का, तो वो आप लोगों को यहाँ पे लेटर दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये यहाँ पे मेंशन है। अब यहाँ पे देखिए दूसरे पॉइंट बोला हुआ है जो जो थर्ड बैच के अभ्यर्थियों का जो प्रशिक्षण है वो 16 नवंबर 2020 से प्रारंभ हो रहा है। उन्हें प्रशिक्षण पत्र प्राप्त करने हेतु 12/11/2020 को सुबह 10 बजे मंडल रेल प्रबंधक कार्यालय उत्तर मध्य रेलवे प्रयागराज के मंडल सभागार में उपस्थित होना होगा। मतलब जो तीसरा बैच है वो जो ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाली है वो 16 नवंबर से स्टार्ट होने वाली है और स्टूडेंटों को 12 नवंबर 2020 को यहाँ पे रिपोर्ट करना है चार दिन पहले, ताकि जो आपका जो ट्रेनिंग लेटर है वो यहाँ पर प्रॉपर तरीके से आप लोगों को मिल सके। ठीक है, जो आपका फोर्थ बैच है, फोर्थ बैच की जो आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाली माय डियर, तो यहाँ पे सात दिसंबर को स्टार्ट होने वाली है और आप लोगों को जो यहाँ पे रिपोर्टिंग करनी है वो चार बारह दो हज़ार बीस को रिपोर्टिंग करनी है, ताकि आप लोगों को भी यहाँ पे जो आपका लेटर है, जो प्रशिक्षण लेटर है, जो मिल सके आप लोगों को। ठीक है, यहीं पर आप बात करूँ तो फिफ्थ बैच, जो फिफ्थ बैच की जो ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाली है वो छब्बीस दिसंबर 2020 से होने वाली है और इन लोगों को जो रिपोर्टिंग करनी है वो चौबीस बारह दो हज़ार बीस को यहाँ पे रिपोर्टिंग करनी है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि किस स्टूडेंट को कितनी, किस डेट को यहाँ पे रिपोर्टिंग करने वाली है। हालांकि मैं यहाँ पे पैनल भी बताने वाला हूँ कि किन किन स्टूडेंटों का नाम है यहाँ पे। देखिए फिफ्थ पॉइंट देखिए my dear, प्रशिक्षण हेतु सूची दस्तावेज सत्यापन में अटेंडेंस सीट के अनुरूप तैयार की गई है। यदि किसी अभ्यर्थी के विरुद्ध किसी प्रकार की आपराधिक मुकदमा लंबित है तो उसे प्रशिक्षण में नहीं भेजा जाएगा। दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल क्लियर मेंशन है, अगर आप लोग के अगेंस्ट कोई भी किसी भी तरीके की एफआईआर या फिर किसी भी तरीके का मुकदमा आप लोगों के अगेंस्ट दर्ज है पुलिस में, जो आपका पुलिस वेरिफिकेशन होता है, तो यहाँ पर आप लोग को ट्रेनिंग में जाने से बिल्कुल यहाँ पे रोक दिया जाएगा, बिल्कुल नहीं जाने दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए छठे पॉइंट बोला हुआ है, कोई अभ्यर्थी यदि केंद्र सरकार या प्रदेश सरकार में नौकरी करता है तो इसे त्यागपत्र या तकनीकी त्यागपत्र प्रस्तुत करना अनिवार्य है। त्यागपत्र तकनीकी त्यागपत्र के अभाव में उन्हें ट्रेनिंग में नहीं भेजा जाएगा। मतलब आप ऑलरेडी किसी दूसरे डिपार्टमेंट जॉब कर रहे हैं तो आप लोगों को यहाँ पे रेजिग्नेशन लेटर उसका जो प्रॉपर तरीके से होता है वो यहाँ पर आप लोगों को दिखाना पड़ेगा, तभी आप लोगों के यहाँ पे ट्रेनिंग लेटर आप लोगों को रिलीज़ किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, सेवन पॉइंट में देखिए दोस्तों, अभ्यर्थी का जिस बैच में सूची में नामांकित है उसी बैच में प्रशिक्षण में भेजा जाएगा। यदि वह अगले बैच के लिए निवेदन करता है तो स्वीकार नहीं किया जाएगा, उसे अंतिम बैच में भेजने की व्यवस्था की जाएगी। मतलब दोस्तों अगर किसी स्टूडेंट का, देखिए यहाँ पे मान लो सात बारह दो हज़ार बीस को आपका स्टार्ट होने वाली ट्रेनिंग और आप लोग चाहते हैं कि हमारी छब्बीस बारह दो हज़ार बीस को ट्रेनिंग स्टार्ट हो, तो यहाँ पर इन लोगों ने बोला हुआ है कि यहाँ पर आप लोगों की जो भी आपकी यहाँ पे अपील होगी तो वो यहाँ पे कैंसिल कर दी जाएगी, हमारे हिसाब से चलेगा ना कि आपके हिसाब से। ठीक है दोस्तों, देखिए आठवां पॉइंट देखिए my dear, जिन अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण में भेजा जाना है उन्हें विद्युत मतलब इलेक्ट्रिकल जो प्रशिक्षण केंद्र कानपुर द्वारा जारी किए गए कोविड नाइन्टीन संबंधी जो दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, कृपया उसे ध्यान से पढ़ें और इनका पालन करना सुनिश्चित करें। मतलब यहाँ पे इन लोगों ने अपने रूल्स एंड रेगुलेशन मतलब यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं जहाँ पर आपकी ट्रेनिंग होने वाली है। तो यहाँ पे इन लोगों ने एक एस ओ पीज़ तैयार किया हुआ है जो आप लोगों को फॉलो करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं दोस्तों जो आप लोगों का ट्रेनिंग का जो देखिए स्टूडेंटों का जो पैनल है वो यहाँ पे देखिए, जिन भी स्टूडेंटों की यहाँ पे ट्रेनिंग जो स्टार्ट होने वाली है वो सोलह नवंबर से। तो यहाँ पे स्टूडेंटों का देखिए डिपार्टमेंट कौन सा स्टूडेंटों का, कैंडिडेट्स का नेम, कैंडिडेट्स का फादर नेम, उनकी कैंप ए एल पी में जो रैंक कितनी है वो है, और यहाँ पे कैटेगरी ए एल पी इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट है। तो यहाँ पे देखिए फोर्टी कैंडिडेट्स के नाम है जिनकी सोलह तारीख से स्टार्ट होने वाली है ट्रेनिंग। तो देखिए फोर्टी कैंडिडेट्स ये हो गए। हालांकि अब देखिए जिन भी स्टूडेंटों की सात दिसंबर दो हज़ार बीस से स्टार्ट होने वाली है तो उन फोर्टी कैंडिडेट्स का नाम यहाँ पर मेंशन है। तो आप लोग यहाँ से अपना अपना नाम चेक कर सकते हैं कि कब आपकी ट्रेनिंग होने वाली है। देखिए जिन भी स्टूडेंटों की अट्ठाईस बारह दो हज़ार बीस से यहाँ पे ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाली है, तो इन स्टूडेंट्सों की देखिए जो फोर्टी कैंडिडेट्स हैं तो उनका नाम यहाँ पर मेंशन है, तो आप लोग यहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करें तो माय डियर देखिए जहाँ आपकी ट्रेनिंग होने वाली है ये कानपुर में, तो उन लोगों ने अपना ये देखिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर एसओपी अपना जो कोविड नाइन्टीन के रिगार्डिंग अपना यहाँ पे तैयार किया हुआ है, तो जो है ये आप लोगों को पूरी तरीके से फॉलो करना पड़ेगा। तो ये आप लोग यहाँ से देख सकते हैं पूरा तरीके से कि किस तरीके से यहाँ पे मास्क ले जाना, मास्क ले जाना पड़ेगा आप लोगों को, सैनिटाइज़र, आपको बेडशीट, आपको ये सब कुछ अपना पूरी तरीके से फॉलो करना पड़ेगा। साथ में सोशल डिस्टेंसिंग प्रॉपर तरीके से मेंटेन करनी पड़ेगी। तो यहाँ से आप लोग अपना नोटिफिकेशन है पूरी प्रॉपर तरीके से ये चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जितने भी रूल्स रेगुलेशन हैं यहाँ पर तो आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं प्रॉपर तरीके से। दोस्तों ये था आज का फुल नोटिफिकेशन। इसमें आप लोगों की कोई भी क्वेरीज हो माय डियर तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं। दोस्तों इस जो वी डी पी डी एफ है इसका वो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग अपना ट्रेनिंग का टाइम जो होने वाली है आपकी ट्रेनिंग किस डेट को वो आप लोग देख सकते हैं और अपना नाम भी यहाँ पर चेक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक जरूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं माय डियर तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस कर लीजिए, इससे पल पल के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys, जय हिंद।